Summer Vacations का इंतजार लगातार School Students कर रहे हैं कि Summer Vacations जो है वो कब पड़ेंगी, क्योंकि बढ़ती गर्मी के कारण बच्चे लगातार परेशान हैं। एक बार फिर आपको बता दूं, जम्मू कश्मीर में जो स्कूल जाने की टाइमिंग्स हैं उन्हें बदला गया है। आप सभी लोग जानते हैं कि अब बच्चे जो हैं वो सुबह आठ से लेकर दोपहर के बारह बजे तक स्कूल जा रहे हैं, क्योंकि लगातार बढ़ रही हीट वेव से पेरेंट्स परेशान थे कि बच्चे किस तरह से स्कूल में सरवाइव कर पाएंगे, कितने समय के लिए। अभी तक की मैं फिलहाल बात करूं तो कुछ राज्यों में अभी Summer Vacations जो है वो बढ़ती गर्मी को देखते हुए पड़ गई हैं। जिस तरह से हरियाणा की मैं बात करूं, राजस्थान, दिल्ली, मध्य प्रदेश, पंजाब, इन सभी जगह पर अभी Summer Vacations पड़ गई हैं। अब इंतजार है तो जम्मू कश्मीर का कि डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन कब जो है वो बच्चों को Summer Vacations डालेंगे, जिसके बाद बच्चे जो है वो घर बैठ पाएंगे, क्योंकि बढ़ रही गर्मी लगातार सवाल जो है वो इस चीज को लेकर उठ रहे हैं। सुबह ही एक अपडेट लेकर आपके सामने हाजिर हुए थे, जिसमें लगातार ये पूछा जा रहा था कि Summer Vacations जो है वो कब पड़ेंगी। इस चीज को लेकर जो है वो लगातार कहीं ना कहीं सवाल जो है वो किए जा रहे हैं डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन से जम्मू कश्मीर से, और उनका ये कहना है कि जल्द ही जो Summer Vacations का ऑर्डर है वो आप सभी के सामने होगा। जल्द ही Summer Vacations जो है वो बच्चों को पड़ जाएंगी जो स्कूल जाने वाले स्टूडेंट्स हैं। हालांकि अभी उसका जो एक तोड़ निकाला गया है वो ये है कि बच्चों को सुबह आठ से लेकर दोपहर के बारह बजे तक स्कूलों में भेजा जा रहा है, जिसके बाद जो है कुछ हद तक जो है वो बच्चों जिस तरह से लगातार गर्मी पड़ रही है, क्योंकि बारह बजे के बाद मौसम टेम्परेचर जो है वो लगातार हाई हो जाता है, इसलिए बारह बजे तक बच्चों को स्कूल्स में बिठाया जाएगा। बारह बजे तक जो बच्चे हैं वो स्कूल्स में पढ़ेंगे, जिसके बाद बारह बजे के बाद बच्चों को छुट्टी कर दी जाएगी और बच्चे घर चले जाएंगे। अभी फिलहाल जो बाकी राज्यों में Summer Vacations पड़ी हैं उनकी बात करें तो कहीं पर एक जून से लेकर तीस जून तक पड़ी है। हरियाणा की मैं बात करूं तो एक जून से लेकर तीस जून तक Summer Vacations वहां पर पड़ी है। राजस्थान में सत्रह मई से लेकर तीस जून तक पड़ी है। दिल्ली में ग्यारह मई से तीस जून तक पड़ी है। मध्य प्रदेश में एक मई से पंद्रह जून तक पड़ी है। पंजाब में एक जून से लेकर तीस जून तक Summer Vacation जो है वो अनाउंस कर दी गई है। पर अभी जम्मू कश्मीर के बच्चों को भी लगातार इंतजार है कि जम्मू में Summer Vacation जो जो स्कूल्स जो जो एरिया समर जोन में फॉल करते हैं यहाँ पर Summer Vacation कब डाली जाएंगी, सवाल लगातार इस चीज को लेकर उठ रहा है। हालांकि डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन की तरफ से ये बताया गया है कि स्कूल की टाइमिंग्स को कुछ हद तक चेंज किया गया है, यानी कि हाफ डे अब बच्चों को स्कूल में दिए जा रहे हैं, यानी कि आठ बजे से लेकर बारह बजे तक बच्चों की जो क्लासेस हैं वो लगाई जा रही हैं। बारह बजे के बाद बच्चों को जो है वो छुट्टी हो रही है और बच्चे जो है वो अपने अपने घरों में जा रहे हैं। तो जिन राज्यों में अभी तक Summer Vacations पड़ी हैं उन राज्यों में तीस जून तक सिर्फ Summer Vacations पड़ी हैं, क्योंकि जम्मू में गर्मी काफी ज्यादा पड़ती है। दो महीने की बच्चों की जो गर्मियों की छुट्टियां हैं वो रहती हैं, पर तीस जून तक कुछ इलाकों में अभी तक की राज्यों की मैं बात की जाए तो तीस जून तक वहां पर बच्चों को Summer Vacations जो है वो पड़ी हैं। कहीं पर एक जून से लेकर तीस जून तक है, कहीं पर सत्रह मई से लेकर तीस जून तक है, कहीं पर ग्यारह मई से लेकर तीस जून तक है।
मध्य प्रदेश की मैं बात करूं वहां पर एक मई से पंद्रह ही जून तक है, पंजाब में भी एक जून से तीस जून तक है। अब जम्मू कश्मीर में कब छुट्टियां पड़ेंगी, इस चीज के लिए लगातार जो है वो सवाल उठ रहे हैं और क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन से किया जा रहा है कि कब आप लोग नोटिफिकेशन जारी कर देंगे जिसमें स्कूल जाने वाले स्टूडेंट्स को कुछ राहत मिलेगी जो कि Summer Vacations के चलते मिलेगी। अब जितने भी पेरेंट्स इस खबर को देख रहे हैं, आप लोगों की इस पर क्या राय है, क्योंकि बढ़ती गर्मी से बच्चे जो है वो स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, काफी ज्यादा परेशान हो रहे हैं। हालांकि एक तोड़ उसका निकाला गया और वो ये है कि बच्चों को अब हाफ डे में छुट्टी कर दी जाती है, पर सवाल लगातार इस चीज को लेकर उठ रहे हैं। तो आप लोगों की इस पर क्या राय है? आप जितने भी पेरेंट्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आप लोग जरूर अपनी राय को रखिए ताकि हमें भी पता चल सके कि आप कौन-कौन से इलाके से इस खबर को सुन रहे हैं और आप क्या चाहते हैं कि आपके इलाके में Summer Vacation जो है वो कब शुरू हो जाए, क्योंकि अभी गर्मी लगातार जो है वो पड़ रही है। बिल्कुल आप पूछ रहे हैं कश्मीर में कब होगा। अभी कश्मीर, जम्मू कश्मीर की मैं फिलहाल बात करूं तो ये आशा लगा जा रही है कि जम्मू कश्मीर में भी जल्द ही जो ये ऑर्डर है ये एक हफ्ते के अंदर अंदर आ जाएगा और शायद बच्चों को जो है वो छुट्टियां पड़ जाए। फिलहाल जो सोर्सेज के हवाले से खबर आ रही है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर Summer Vacations का ऑर्डर आ सकता है। हालांकि इस पर कोई भी स्पष्टीकरण अभी सामने नहीं आया है। और जो स्कूल के टाइमिंग्स आप लोग तो जानते ही हैं कि टाइमिंग्स को फिलहाल चेंज किया गया है दो दिन तीन पहले। हिमाचल प्रदेश की मैं बात करूं, आप हिमाचल प्रदेश के लिए पूछ रहे हैं, बिल्कुल कई राज्य और कई यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं जहां पर बच्चों को छुट्टियां पड़ चुकी हैं। अभी मैं बात करूं राजस्थान की, हरियाणा की, दिल्ली की, मध्य प्रदेश की, पंजाब की, या कई ऐसी और स्टेट्स या यूटीज हैं जहां पर बच्चों को Summer Vacation पड़ गई हैं। पर अब लगातार जो है वो इस चीज को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में कब पड़ेंगी। तो इसी के लिए आप लोग भी जरूर इस चर्चा में जो है वो शामिल हो जाएं। बिल्कुल ताहिर जी पूछ रहे हैं रियासी में कब होंगी। देखिए रियासी भी जम्मू के अंदर ही आता है, तो जम्मू कश्मीर में अभी फिलहाल भी कोई ऐसा पता नहीं लग पाया है कि एक्चुअल डेट क्या होगी, अनाउंस डेट क्या होगी। बट ऐसा सोर्सेज के हवाले से पता चल रहा है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर ऐसी आशा है कि जो ऑर्डर है वो जल्द सामने आ जाए, क्योंकि अभी आप जानते हैं गर्मियों की शुरुआत है, पैंतालीस डिग्री तक टेम्परेचर इस समय पहुंच रहा है, ये गर्मियों की शुरुआत है। और बीता दिन जो कि मैं बात करूं तो इस सीजन का सबसे गर्म दिन जो है वो बीता दिन रहा है, सबसे हॉटेस्ट डे जो है वो कहीं ना कहीं रिकॉर्ड किया गया है। तो इसीलिए अभी फिलहाल की मैं बात करूं तो समर जोन्स में जितने भी स्कूल्स पढ़ते हैं बच्चों को लगातार इंतजार है गर्मियों की छुट्टियों का। अभी आप उधमपुर के लिए पूछ रहे हैं, बिल्कुल रिंकू जी अभी उधमपुर के बारे में भी कोई जानकारी नहीं है। मैंने जिस तरह अभी आपसे बात की कि आपको बताया कि आशा जताई जा रही है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर ऑर्डर जो है वो आ जाएगा, जिसके बाद बच्चों को ये चीज पता चल पाएगी कि स्कूल्स की छुट्टियां कितनी देर तक पड़ी हैं, कितनी देर तक आए जो आपकी स्कूल्स की छुट्टियां रहेंगी, क्योंकि अभी कुछ राज्यों में लगातार हीट वेव बढ़ते हुए जो है बढ़ने के कारण कुछ राज्यों में बच्चों को स्कूल की छुट्टियां डाल दी गई हैं। हालांकि ये एक महीने तक ही डाली गई हैं। राजौरी की बात कर रहे हैं आप, बामला की बात कर रहे हैं, बिल्कुल ये राजौरी बामला जितने भी लोग जम्मू कश्मीर से इसे देख रहे हैं, खासकर मैं आपको एक बार फिर बता दूं कि कुछ समय में ऑर्डर सामने आ जाएगा।
अभी आप देखें कि कुछ राज्यों में जिनमें डाली गई हैं छुट्टियां, उनमें एक महीने की छुट्टियां डाली गई हैं। अब ऐसे भी आशंकाएं हैं कि अगर गर्मी इसी तरह बढ़ती रही तो इसे दो महीने के लिए एक्सटेंड किया जा सकता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जो गर्मियों की छुट्टियां हैं ये मैक्सिमम दो महीने तक रहती हैं। जून जुलाई जो है वो पूरा सेशन ज्यादा गर्मी रिकॉर्ड की जाती है, इसलिए बच्चों को स्कूल में भी जो है वो दो महीने तक छुट्टियां डाली जाती हैं। तो इसीलिए अभी फिलहाल इस पर जैसे ही कुछ स्पष्टीकरण आएगा, अजाज लिख रहे हैं कश्मीर में श्रीनगर में कब होंगी, बिल्कुल अभी ऑर्डर जो है वो आशा लगाई जा रही है कि जल्द से जल्द आ जाए। आप पेरेंट्स इस पर क्या राय रखते हैं? आप लोग जरूर पेरेंट्स इस पर राय रखें, जितने भी व्यूअर्स इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं छुट्टियों को लेकर। अभी तो फिलहाल बच्चों की छुट्टियां जो है, मैं
टाइमिंग्स की बात की करूं तो फिलहाल जो टाइमिंग्स है उसकी अगर बात की जाए तो टाइमिंग तो फिलहाल आठ बजे से लेकर ऐसा किया गया है कि आठ बजे से लेकर बारह बजे तक बच्चों के स्कूल की टाइमिंग्स को किया गया है। अभी फिलहाल इस पर आगे की कोई भी जानकारी जो है वो सामने नहीं आई है।
अपनी अपनी राय जरूर रखें। देखिए सांबा से भी कई लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, श्रीनगर से कई लोग इसमें अपनी कमेंट बॉक्स में अपनी राय रख रहे हैं, रियासी से लोग हमारे साथ जुड़े हैं। दीपक शर्मा जी आप सांबा के बारे में पूछ रहे हैं, तो जरूर मैं आशा करती हूँ कि जिस तरह से अभी सोर्सेज के हवाले से खबर आई है कि हफ्ते के अंदर अंदर ऑर्डर आएगा, तो हम आशा करते हैं कि हम हफ्ते के अंदर अंदर वो ऑर्डर जो है वो आपके सामने पेश करें। बट अभी तक जो कुछ जानकारियां हैं वो यही है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। आप लोग जरूर अपने एरिया को मेंशन कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और आपकी इस पर क्या राय है जरूर अपनी राय को भी कमेंट बॉक्स में रखिएगा। देखते रहें आप ऑल टाइम्स। मुझे दीजिए इजाजत।